जय माता की सभी भक्तों को, जय श्री राम, जय श्री बालाजी महाराज। तो जैसे कि आप सभी को पता है कि हर रोज़ एक वीडियो आप तक लाते ही हैं हम, तो मैंने सोचा क्यों ना नवरात्रि पे जैसे माँ के प्यारे चैनल पे मैंने बहुत सारी वीडियो डाली हुई हैं, जो लेडीज़ हमारे चैनल देखती हैं वो उस पर भी ज़रूर देखिए, तो आपको सारी जानकारी वहाँ पर मिल जाती है। पर आज हम जानेंगे गुरुजी से, तो मैंने सोचा क्यों ना जैसे हमारे बहुत सारे लोग इस चैनल पर वीडियो देखते हैं तो उन लोगों तक ये ज्ञानवर्धक वीडियो पहुँच जाए कि जैसे कि माँ की कृपा हमारे से नाराज़ है या माँ जो है हमारे घर में कैसे आवाहन करें कि mata rani ki kripa या माँ की जो जैसे नवरात्रि आ रही है उस समय पे हमारे घर में भी आएँ और हमारे ऊपर जो है हर समय दया की दृष्टि बनाए रखें। तो हमारे साथ अंत तक बने रहिए, तभी आपको सारी वीडियो समझ में आएगी। अगर वीडियो अच्छी लगती है तो लाइक करें, Share करें, कमेंट करें और माँ baba ke pyare चैनल को भी ज़रूर सब्सक्राइब करें, साथ में माँ के प्यारे चैनल पर भी ज़रूर फॉलो करें। चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो। जय श्री राम।
जय श्री राम, जय श्री बालाजी महाराज। मेहंदीपुर की पवित्र कृपा आपके परिवार पर निरंतर बरसती रहे। आपका परिवार खुशमिया हो, मंगलमिया हो, आनंदमिया हो। जगत जननी माँ भवानी अंबिके की कृपा आपके घर में अन्नपूर्णा रूप में वास करे। ऐसी प्रार्थना अपने हृदय से करता हूँ आपके परिवार के लिए, जो आप जो इतना सहयोग करते हैं, वीडियो को देखते हैं, वाचिंग करते हैं, तो हमारा भी एक फर्ज बनता है।
और बहुत उनको नहीं, उन लोगों को जैसे मेरे पास कॉल आती है तो वो सारे यही कहते हैं कि हमें बहुत ज़्यादा फ़ायदा हुआ। अभी एक लड़की कोलकाता से कॉल आई थी, वो कहती कि जो आपने होली वाला जो कार्यक्रम बताया था, उपाय बताया था, उस उपाय को करने के बाद उसका अस्सी परसेंट जो संकट है वो कट चुका है, तो उसको रिजल्ट मिला।
देखो, भगवान के प्रति हम जब भी कोई काम करते हैं, हम जब भी कोई कार्य करते हैं, जब उस काम में हम पूर्ण रूप से निष्ठा लगा देते हैं, अपनी पूर्ण प्रयास लगवा देते हैं, पूर्ण विश्वास से हम वो काम करते हैं, तो वो तो फलीभूत होएगा ही होगा।
हम्म।
कोई भी काम लगा लो, अगर मान लीजिए हमने यूट्यूब पर वीडियो बनाकर ये कहा कि आप इकतालीस दिन हनुमान चालीसा पढ़िए, क्या आप हनुमान चालीसा हमारे कहने से पढ़ रहे हो, लेकिन जब आप पढ़ रहे हो तो आपका शरीर बोल रहा है, आपके मुख से आपकी वाणी, आपकी आत्मा भगवान के प्रति सच्ची है, तो फल तो मिलेगा। फल को कोई नहीं रोक सकता, फल में आपका ही अधिकार है। तो हम शुरू करते हैं आपको कि आपकी रूठी हुई माँ को किस प्रकार से मनाना है। अगर माँ रूठी हुई है, आपको महसूस होता है अंदर से, ऐसा कभी होता नहीं है क्योंकि पुत्र कपुत्र हो सकता है लेकिन माता कभी कुमाता नहीं होती है। लेकिन अगर माँ रुष्ट है, मन में ऐसी भावना आ रही है, तो क्यों ना इस नवरात्रि और आने वाली नवरात्रि भी, वैसे तो हर दिन माँ का है, क्योंकि माँ जो है इस संसार को क्योंकि एक माँ सौ बच्चों को भी पाल सकती है और जगत माँ पूरे संसार को पाल सकती है। तो इसीलिए आइए अपनी माँ की शरण में चलते हैं और उस जगत जननी माँ दुर्गा को किस प्रकार से अपने घर में उनका आह्वान करना है, क्योंकि जब किसी का कोई खुशी होती है, त्योहार होता है, तो उसका वेलकम तो हमें करना चाहिए ना। तो वेलकम करने के लिए ओम सर्व मंगल मांगले शिवे सवारक शादिके ओम शरण्ये त्र्यंबके गौरी नारायणी नमस्तुते।
शरणे नारायणी नमस्ते।
तो माँ का आह्वान करना है। आपने आप वेदी लगा रहे हो तो माँ के प्यारे चैनल पर आप देख सकते हो कि माँ की वेदी किस प्रकार से लगी है। और अखंड जोत लगा रहे हो तो अखंड जोत में क्या क्या नियम रखने हैं।
अखंड ज्योत
हमने बाबा की भी बनाए हैं, माँ की भी है। सिर्फ एक निष्ठा भावना अच्छी होनी चाहिए माँ और भगवान के प्रति। तो उसी प्रकार से क्या है कि आपने जो परहेज करने हैं, अगर कोई व्रत रखता है उन पे भी इन्होंने वीडियो बना रखी है। अब करना क्या है, माँ हमारे घर से नाराज है ऐसा मन में आता है कई बारी, तो मत कीजिए ऐसी शंका, क्योंकि माता कभी अपने भक्तों से नाराज नहीं होती और माता कभी कुमाता नहीं होती। पुत्र कपुत्र हो जाता है और होता भी होता है, क्योंकि अब माँ को धोखा दे देता है, लेकिन माँ अपने बच्चे का कभी भी मरने के बाद भी बुरा नहीं चाहती।
कलयुग है,
मेरे चौकी लगाना, मैं बालाजी की चौकी लगाता हूँ, मेरे को चौदह पंद्रह साल का बाबा की कृपा से एक्सपीरियंस है चौकी का। तो इस चौकी के बावजूद भी मैंने कभी ये नहीं देखा कि किसी की माँ आई और उसको सेध रही है, वो उसको परेशान कर रही है, ऐसा कभी नहीं होता।
परेशान कर रहे हो।
क्योंकि माँ मरने के बाद भी अपने, अभी भी मैं जैसे कि माँ बोल रहा हूं तो अंदर से आवाज आती है, पिता एक्सटर्नल वॉइस, बाहर की वॉइस, माँ इंटरनल वॉइस, अंदर की आवाज। अब उस अंदर की आवाज को कैसे जागरूक करना है, सिर्फ यही तो है। हम अगर हमें ये पता लग जाए कि हम इन दिव्य शक्तियों को किस प्रकार से जागृत किया जाता है, तो हम वैसे ही बहुमूल्य बन जाएंगे। और जागृत करने के लिए इनको धन की आवश्यकता नहीं होती, इनको किसी भी प्रकार की दिखावे की आवश्यकता नहीं होती, इनको आपके मन रूपी केंद्र से ही जागृत किया जा सकता है। सिर्फ आपकी सच्ची भावना, आपकी निष्ठा, आपके अंदर से किया हुआ प्रयास, प्रभु के प्रति जो भक्ति की जाती है, जब भक्ति की वो माला एक रूपेण रूप में बन जाती है, तब अपनी माँ को आप अर्पित करोगे तो क्या माँ आएगी नहीं? क्या ये वचन सत्य है? क्या ये वचन असत्य है कि पुत्र कपुत्र होता है, माता को माता नहीं होती? और अपने बच्चे के बुलाने पे कि मेरी माँ दौड़ी दौड़ी आती है जब मुझको तकलीफ होती है, क्यों? जब मुझे कोई तंग करता है, जब मैं परेशान होता हूं, तो मेरी माँ मुझे अपने आंचल में छुपा लेती है और मुझे शक्ति प्रदान करती है।
फिर मेरा मन कर रहा है एक भजन सुनाने का।
हम्म।
माँ मुझे अपने आंचल में छुपा ले, गले से लगा ले, कि मैं तेरे बिना मेरा कोई नहीं।
पाले ले से लगा ले कितने। तो देखो, अगर माँ की भक्ति करते हो आप सच्चे मन से, आप हृदय से, और नवरात्रि में, अब मैं सिर्फ एक ही उपाय बताऊंगा।
यही होता है। हाँ।
देखो, अब कई व्यक्ति मन में इस प्रकार की आशंका उठती होगी कि आप इतना बोल जाते हो फिर उपाय बताते हो।
जब तक हमें किसी चीज़ के बारे में पता नहीं होगा कि कोई चीज़ क्या है, जैसा कि ये मोबाइल है, इसके फ्यूचर्स के बारे में, अंदर के बारे में, इसकी गहराई के बारे में चला के तो बाद में देखा जाता है ना, पहले जब से पहले उसकी बार के बा-, बारे में समझा जाता है। इसी प्रकार से आपने उस चीज़ को समझने के लिए अपने अंदर की आत्मा को जगाना भी जरूरी है, क्योंकि जो लोग विद-, वीडियो को देखते हैं वो उन, उनके अंदर से भाव अंदर से ही उत्पन्न होंगे, तभी उस सत्य की प्राप्ति होती है। इसी प्रकार की भगवान की कृपा की प्राप्ति भी ऐसी होती है। जब हम कोई भी काम करते हैं, भक्ति की माला जपते हैं, प्रयास करते हैं, और वो एंड तक जब देखते हैं कि कोई देवी आई कि नहीं आई, कोई भक्ति कृपा हुई है कि नहीं, कोई घर में प्रॉफिट हुआ है कि नहीं, अंदर से निस्वार्थ भाव से कोई भी पूजा याचना की जाएगी, हंड्रेड परसेंट आपको प्रॉफिट होगा। हंड्रेड परसेंट। वो प्रॉफिट कौन सा? जो ना दिखने वाला है। जिस प्रकार से शक्ति नहीं दिख-, दिखती, सिर्फ उनको महसूस किया जा सकता है, उसी प्रकार से उस कृपा को कभी दिखाया नहीं जा सकता। वो कृपा अपने आप पनपती है, हमारे संतान के ऊपर होती है, हमारे बच्चों के ऊपर होती है, हमारे ऊपर होती है, हमारे घर में होती है, लेकिन सिर्फ महसूस किया जा सकता है कि ये जगत जननी माँ अंबिके की कृपा है, श्री बालाजी महाराज की कृपा है, उसको महसूस किया जा सकता है। अब करना क्या है, लेने हैं सिर्फ तीन पान के पत्ते। तीन पान के पत्ते आपने घर में लेने हैं और उन तीन पान के पत्तों से आपने माँ को भोग अर्पण करना है। उस भोग में पंचमेवा होगी आपकी, और पंचमेवा में आपको माँ को उस भोग पर, जैसे कि आपने पान के पत्ते ले लिए, पान के पत्ते लेने किस प्रकार से हैं ये थोड़ा सा मैं आपको बताता हूँ कि तीन पत्ते तीनों ही इसी तरीके से लगे जाएंगे, ऐसे ही रखे जाएंगे, हाँ, एक दूसरे के थोड़े थोड़े चढ़ा के, एक दूसरे के ऊपर थोड़े थोड़े चढ़ा के।
डंडी मतलब आपकी तरफ।
अब मैं पूरी डिटेल से दूंगा क्योंकि कई लोग फिर कमेंट करते हैं। उसके ऊपर फिर कपूर रखना है, दो पतासे रखने हैं और पंचमेवा रखना है। माँ जगत जननी माँ भवानी अंबिके का आह्वान करना है, माँ दुर्गा का आह्वान करना है कि हे माँ, मैं आपको ये भोग अर्पण करता हूँ और इस भोग को स्वीकार कीजिए और मेरे द्वारा अगर किसी भी प्रकार की कोई भी त्रुटि हो, देखिए क्षमा याचना सबसे बड़ी शक्ति है। अंत में अगर आपको कोई पूजा याचना नहीं आती और आप उस पूजा याचना का फल जानना चाहते हो तो क्षमा ही सबसे बड़ी शक्ति है। आप जब भोग अर्पण कीजिए और भग अगर आपको मंत्र नहीं आते तो मंत्र नहीं आते तो सिंपल आप अग्निदेव का अनुगान कीजिए और mata rani का, जब भी जिस भी देवता की आप पूजा करते हो, घर में चौकी लगाते हो या पूजा याचना करते हो या कलश की स्थापना करते हो, याद रखना आपके मन में माता का नाम चलता रहना चाहिए। जय माता की, जय माता की, नारियल पे चुन्नी भी लपेट रहे हो, कलश स्थापित भी कर रहे हो, तब भी जय माता की। जिस भी शक्ति का आह्वान कर रहे हो, चाहे बालाजी का कर रहे हो या किसका भी कर रहे हो, तो आपके वो जो है मन में बसनी चाहिए। और जब आप भोग अर्पण करोगे और अपनी माँ से सच्चे मन से प्रार्थना करोगे कि हे जगत जननी माँ भवानी अंबिके, मैं आपकी शरण में खड़ा हूं माँ, आपकी प्रतीक्षा कर रहा हूं, हे मातेश्वरी मेरे भोग को आइए और स्वीकार कीजिए।
जब अंतर की आवाज भगवान तक जाती है, क्योंकि बाहर की आवाज भगवान तक नहीं आती, छल और कपट से भरी हुई आवाज भगवान को नहीं हिला सकती, लेकिन अंतर की आवाज में बहुत ताकत है, अंदर की आवाज में बहुत ताकत है। आपको पता है, आप अगर एक नट भी लोगे ना तो उसको भी अगर ग्रहण कर दोगे वो भी अंदर जाकर कहीं ना कहीं निकल जाएगा। आप सोचो कि अंदर कितनी ताकत है, कितनी ताकत है, कुछ मशीन अंदर काम कर रही है, हृदय, पंपिंग, किडनी, ये सब क्या है? ये सब भगवान का दिया हुआ है। और ये आवाज भी अंदर से भगवान की दी हुई है। हमारे शरीर में एक आत्मा रूपी, एक आत्मा राम होता है। जब शरीर का त्याग होता है, अग्नि में अंतिम संस्कार होता है, तब आत्मा राम होता है, उसमें एक ज्योति का ऊपर से केंद्र बना हुआ होता है, उसी के अंदर एक आत्मा निवास करती है। बस उस आत्मा की आवाज को परमात्मा तक मिलवा दीजिए, आपके घर में जगत जननी माँ भवानी अंबिके की कृपा हंड्रेड वन परसेंट बरसेगी। आपके घर के अंदर किसी भी प्रकार की दुख और दरिद्रों का नाश होगा। कोई गरीब है, माँ कभी ये नहीं देखेगी ये अमीर है या गरीब है, माँ आपके अंतर के भाव देखेगी, आपके उस देवी के प्रति किस प्रकार की निष्ठा है, किस प्रकार की भावना है। अगर वो भावना अटूट है, अंदर से भरी हुई है पूर्ण रूप से, तो माँ हंड्रेड परसेंट आपसे खुश होएगी। माँ कभी अपने बच्चे से नाराज नहीं होती, ना कभी रुष्ट होती। अभी किसी भगत ने मुझे एक कमेंट किया था कि माँ कभी माँ के ऊपर कोई बंधन नहीं पड़ता। मैं सच्चाई हूँ, उस भगत की बात से सहमत हूँ कि माँ के ऊपर कभी बंधन नहीं पड़ता, लेकिन घर में इस प्रकार के कबूतर पैदा हो जाते हैं जो उस कृपा को रोक देते हैं। जैसे कि कोई वैष्णो देवी की सेवा जिसके परिवार में, खानदान में पीढ़ी दर पीढ़ी चलती आ रही है, अचानक ही उसके घर के अंदर अगर मीट, दारू, दारू, अंडा, शराबों का सेवन चलने लग जाएगा तो उस कृपा के ऊपर स्तंभन हो जाएगा, वो कृपा रुक गई। किसने रोकी? उस कलंकित पुत्र ने रोकी जो ऐसा काम कर रहा है। कभी आपके घर में अगर आपके दादा परदादा कोई भी अगर खानदानी आपकी कोई पूजा करते आ रहे हैं तो उस पूजा को त्यागना नहीं है, कभी भी उस पूजा को त्यागना नहीं है, उस भक्ति को त्यागना नहीं है। उस वो भक्ति, आप सोचो आपकी पीढ़ी ने बलिदान दिया उस भक्ति के प्रति, क्या आप उस भक्ति और कोई भी बलिदान दिया हुआ कभी व्यर्थ नहीं जाता। अगर भगत सिंह ने अपनी 22 साल की उम्र में बलिदान ना दिया था तो शायद ही देश आजाद होता। तो बलिदान और त्याग सबसे बड़ी शक्ति है। और जब कोई व्यक्ति, हम आप सोचो कि उस भक्ति की पूजा कर रहा था और उस पूजा को बहुमूल्य रूप आपने देना है, आपने उस भक्ति को आकार देना है, आपने उस भक्ति को शक्ति रूपेण बनाना है। आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आप उस भक्ति को कितना तेजदार बना सकते हो। अब ये, अब बहुत से लोग कहते हैं कि मेरे खानदान के ऊपर इस प्रकार की चीजें आती थी जी, मैंने वो चीजें जो है अब मान लो मेरे, क्या मेरे को भी वो काम करना चाहिए, पर मेरी पत्नी रोकती है मुझे ये काम करने से। शक्ति को कोई नहीं रोक सकता, कृपा को कोई नहीं रोक सकता। कृपा ना किसी की बंदी है ना किसी की, जैसे कृपा एक समय है, जब समय की घड़ी चलती है तो किसी भी, कहते हैं ना कि ऊँट पे बैठे हुए को भी कुत्ता काट जाता है, और जब कृपा होती है तो घर से उठाकर भी चढ़ती कला में पहुंच जाता है व्यक्ति। तो ये क्या पता लगता, क्या पता लगता है कि कब किसका वक्त बदल जाए। ये सब उस कृपा रूपेण की शक्ति से बदल सकता है। भगवान विष्णु की मौन निंद्रा भी वही है। भगवान विष्णु की आंखों में जो मौन निंद्रा है, जैसे कि अब एक बच्चे का अपनी माँ के प्रति प्रेम, अपनी बहन के प्रति प्रेम, ये विष्णु भगवान की मौन निंद्रा ही तो माँ है। जब ये माँ एक माया रूपेण भी है, जब आपके अंदर इस शक्ति को जागृत कर दिया जाएगा तब आप किसी भी प्रकार की माया के ग्रस्त में नहीं हो सकते हो, क्योंकि वो शक्ति आपके अंदर काम करने लग जाती है। इस शक्ति को जगाओ, ये शक्ति बहुत बहुत बड़ी शक्ति है। हनुमान जी महाराज नित्य इन शक्तियों की आराधना करते हैं, हनुमान जी महाराज नित्य इन शक्तियों की पूजा करते हैं। तब भी कलयुग में प्रधान, और उनको पता था, उन्होंने एक की शक्ति को हासिल नहीं करा, उन्होंने जगत की शक्ति को हासिल किया। उन्हें पता था कि माता सीता की कृपा से बहुत कुछ प्राप्त हो सकता है। और माँ सीता ने कौन सा वरदान दिया, कौन सा वरदान दिया? जाओ पुत्र जाओ, तुम अजर अमर हो जाओ, जाओ तुम दीर्घायु हो जाओ। अब दीर्घायु का वरदान हनुमान जी को प्राप्त है, एक माता ने ही तो दिया। आप सोच के देखो, लेकिन उसमें इच्छा प्रभु की भी थी, क्योंकि उन्होंने ऐसे कर्म किए, ऐसे कर्म बनाए, पैदा किए। क्या हनुमान जी को इस बात का पता था कि माता सीता मुझे वरदान देगी? तनिक भी नहीं पता था, तनिक संदेह भी नहीं था इस बात का। लेकिन कब वो कृपा उनके ऊपर आ गई वो उन्हें भी नहीं पता था। इसी प्रकार से जो आपके घर में हनुमान, अब नवरात्रि का पावन अवसर आ रहा है, इस अवसर को आप खो दोगे नहीं, कभी मत खोना इस अवसर को। ये अवसर बहुत तकड़ा अवसर है, इस अवसर पर बैठकर आप बहुत कुछ प्राप्त कर सकते हो। अब कई व्यक्ति सोचेंगे क्या प्राप्त करो, आप अपने बच्चों को बिठाओ, माँ सरस्वती का ध्यान करो, माँ रूपेण शक्ति, जब उनको अंदर सरस्वती का वास होगा, सरस्वती माई दिष्टता वीणा पुस्तक धारणी हंस बहानी माँ सुक्ता विद्या दान करो मम्मा।
पढ़ाई में
मातु लक्ष्मी, जिसको के पास धन की कमी है, माँ लक्ष्मी, मातु लक्ष्मी करे कृपा करे हृदय में वास, मनोकामना सिद्ध करो यही मोर दास, यही मोर अरदास, हाथ जोड़ विनती करो सह विधि करो सुहास, जय जननी जगदम्बे के सिंधु सुधा में सुमरे तो ज्ञान धन विद्या ऐश्वर्य देव मोही। इस प्रकार से जब आपके भक्तों में, अब हमारे अंदर इस प्रकार के गुण कहाँ से आए? हमारी खुद की माता श्री ने हमें इस प्रकार की कृपा के लायक बनाया, उन्होंने ही हमें ये चलना सिखाया। जब वो भक्ति करती थी तो आज हम भी भक्ति करते हैं। जैसा बोओगे वैसा काटोगे। दीवार पर गेंद फेंकी है गलत तरीके की तो गलत घूम के जरूर आएगी, अगर अच्छे तरीके की फेंके तो अच्छी भी आएगी। याद रखना, तुम्हारे पीछे की जो दीवार है अगर अच्छी मजबूत बनी होगी तो आपके ऊपर कभी नहीं गिरेगी, अगर कच्ची बनी होगी तो आपके ऊपर गिर जाएगी। आपकी नींव ही आपका भविष्य है, आपके बच्चे के संस्कार ही आपका भविष्य है। मैं अपनी तारीफ नहीं कर रहा, मैं अपनी माँ की तारीफ कर रहा हूं, मैं उस जगत जननी माँ शक्ति की तारीफ कर रहा हूं, क्योंकि उसने ये हक दिया है मुझे।
अपनी तारीफ करवाने का, क्योंकि मेरा अधिकार है, वो मेरी भी माँ है। उस जगत जननी माँ भवानी अंबिके की तारीफ करने में अगर हमारे शब्द भी थोड़े पड़ जाएं तो वो भी कम है। आज के समय में हम ये सोचते हैं इधर के इधर भटकते हैं, इधर भटकते हैं, इधर भटकते हैं, कहीं ना भटको। जिस घर में हनुमान जी महाराज और जगत जननी माँ दुर्गा की कृपा होती है, उस घर के अंदर समस्त देवी देवताओं की कृपा होती है। इस संसार की सबसे बड़ी शक्तियां हैं। इन शक्तियों का आसरा अपने बच्चों को भी दीजिए, अपने बच्चों को संस्कार दीजिए। जब उस संस्कार के बारे में वो जानेंगे, जब देखेंगे कि हनुमान जी महाराज ने इतने अद्भुत चमत्कार किए, माँ जगत जननी माँ भवानी अंबिके ने इतने बड़े बड़े कार्य, महिषासुर जैसे राक्षसों को रक्त बीज का रक्तपान किया, माँ कालका ने ऐसे ऐसे कार्य किए। आज अपने अपने बच्चे से आप नौ देवियों के नाम तो पूछ के देख लो, किसी किसी को नौ देवियों के नाम पता हो गए, हर किसी को याद रखना। जब आपको यही नहीं पता कि नौ देवियों के नाम बच्चों को नहीं पता, तो आप कहाँ संस्कार दे रहे हो बच्चों को। हम अपने बच्चों को बड़े बड़े मॉडल स्कूलों में जरूर पढ़ाते हैं, ये सोचते हैं कि इस स्कूलों में बच के पढ़कर हमारा बच्चा अच्छा, जब उसमें संस्कार नहीं होंगे ना तो स्कूलों में भी पढ़ाने का कोई फायदा नहीं होगा आपको। आपके बच्चों को ये पता होना चाहिए कि जगत जननी माँ भवानी की अम्बे की कृपा किस प्रकार प्राप्त होती है, कैसे हमने अपनी माँ का प्रचार करना है, कैसे हनुमान जी महाराज का नाम हमने कार्य करना है।
धर्म।
क्यों प्रभु श्री राम के लिए अपने जीवन का बलिदान दे दिया, अपने समस्त सुखों का त्याग कर दिया। हनुमान जी महाराज ने कौन सा सुख उन्होंने अपने शरीर पर धारण किया, बताइए आप एक बार तनिक सोच के तो देखना कि उन्होंने कितनी बड़ी बड़ी से त्याग किया है। और जिसने ये सच्चाई है, जब त्याग किया है तो वो कृपा के हकदार भी बनते हैं और उनको कृपा के हकदार दे। आज के समय में अगर आप नौ दिन ब्रह्मचारी का भी त्याग करते हो तब भी आपके ऊपर कृपा होती है। आप हनुमान जी महाराज की कोई भी विद्या या पूजा याचना कर रहे हो तो त्याग कर रहे हो कोई भी अगर, तो आपके घर में लक्ष्मी क्यों नहीं आएगी, क्यों रुष्ट होएगी, क्या मना कर देगी? क्या भगवान शंकर ने कहा सूर्य देव को कि प्राकृतिक के रूल के अनुसार ये गरीब है, इसके घर में सूर्य का प्रकाश नहीं आना चाहिए, ये अमीर है, इसके घर में प्रकाश आना चाहिए। जब भगवान उस सेवा को नहीं रोकते, भगवान उस कृपा को नहीं रोकते, तो हम भी कोई नहीं रोकने वाले। भगवान की कृपा निरंतर बरसती है और उन्हीं के ऊपर बरसती है जो सच्चे मन से, सच्चे मानो निष्ठा भाव से भगवान की पूजा याचना करते हैं। आप सोचो कि जगत जननी माँ भवानी अंबिके से आप क्या क्या प्राप्त कर सकते हो। कि माँ जगत जननी माँ भवानी अंबिके की आरती तो स्वयं ब्रह्मा विष्णु महेश भी गाते हैं। आप उस शक्ति की पूजा जब अपने घर के अंदर करोगे तो निरंतर शक्ति, जिसके घर में ये शक्तियां वास करेंगी ना, क्या करेगा कोई, क्या स्तंभन क्रिया करेगा कोई, क्या मारसन करेगा, क्या तंत्र, क्या अघोर, क्या क्या, क्या चंडी, क्या चंडी, स्वयं माँ स्वयं आकर अपने बच्चे की लाज बचाएगी।
चंडिका
उसी समय क्यों माँ के अनगिनत रूप है, बावन शक्तियों की शक्तियां माँ के रूप की है और दस महाविद्याओं की शक्तियां माँ के रूप की हैं, तो स्वयं आकर अपने बच्चे की रक्षा करेगी। इस प्रकार की भक्ति आप जागृत कीजिए। ऐसे प्रकार से जिस प्रकार से मैं जोश और बारूद से भरा पड़ा हूं, ये बारूद वो नहीं है, ये ना दिखने वाला बारूद, ये बारूद मसाला नहीं है, ये बारूद वो है जो अंदर धारण किया हुआ है, बचपन से, बचपन से ठोक ठोक कर अंदर धारण किया गया है, किसी के दबाव से नहीं। जब देखा अपनी माँ को पूजा करते हुए तो ये चीज दिमाग में सेट बैठ गई, मेरी माँ पूजा कर रही है, हर नवरात्रि में करती है, तो वही चीज अब हम आज हमारे ऊपर आज बोलने लग जाती है अपने आप ही। क्यों? क्योंकि हमने स्वयं देखा है। इसी प्रकार से आप अपने बच्चों के अंदर वो चीज पैदा कर दीजिए और माँ जगत जननी कभी आपके घर से रुष्ट नहीं होएगी। ज्यादा बड़ी वीडियो बन गई है, इसलिए बन गई है क्योंकि जब तारीफ उसकी होती है ना, तब समय का पता नहीं लगता, अंदर की आवाज ही तो जिताती है, बाहर का समय थोड़ा ना जिता सकता है आपको।
तारीफ करूं क्या उसकी। हाँ जी,
आप अपने भगवान के प्रति जब पूजा याचना हृदय से रख दोगे, क्या बात करते हो आप, आप स्वयं गोल्ड से भी ऊपर डायमंड बन जाओगे। कहने की आवश्यकता नहीं पड़ेगी, क्योंकि जिसके साथ वो है उसके साथ जग है। और जिस, क्योंकि सब सबसे बड़ा धन कौन सा?
वो जगत जननी है,
आपकी खुद की कमाई हुई मेहनत। ये सबसे बड़ा धन थोड़ा ना है, ये तो कागज है, कागज को फाड़ दोगे इसकी वैल्यू नहीं है। जब आप भगवान के प्रति कोई पूजा याचना करोगे, कंटिन्यू करोगे, रोज करोगे, रोज करोगे, रोज करोगे, तो वो धन तो आप अर्जित कर रहे हो, उस धन को तो आप प्राप्त कर रहे हो, और उस धन से क्या क्या मिल जाएगा आपको, आप खुद भी नहीं समझ पाओगे, आपको कुछ भी नहीं पता लगेगा। अब ऐसे भक्त होते हैं जो पूजा याचना करते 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 अपने जीवन का बलिदान दे देते हैं। संत मुनि ऋषि वो इस मोह माया के चक्रों से मोक्ष पा जाते हैं। माँ के परम दुर्गा सप्तमी में स्पष्ट तौर पर इस बात को लिखा गया है कि जो सच्चे मन से जगत जननी माँ भवानी अंबिके की पूजा करेगा वो परम धाम को जाएगा, माँ के, वो माँ के परम धाम को जाएगा, माँ के मरने के उपरांत भी माँ के श्री चरणों में जाएगा, माँ के श्री चरणों में रह के माँ के आदेश अनुसार ही काम करेगा।
कार्य करेगा।
तो आप क्यों ना ऐसा धन को अर्जित कीजिए, क्यों ना ऐसे धन को प्राप्त कीजिए, और जब इस धन को आप प्राप्त कर लोगे तो आप स्वयं रूपेण नहीं हो जाओगे, आप ही तो कृपावान हो जाओगे। जब कृपा कभी रुक जाएगी, कभी नहीं रुकेगी। जिसने जगत ने, जिस, जिस जगत जननी ने आपको स्वीकार कर लिया, जिसने अपने चरणों में लगा लिया, अपनी भक्ति का भार दे दिया, हम सौभाग्यशाली हैं माँ। आज सच्चे मन से हम ये भी प्रार्थना करते हैं, हम सौभाग्यशाली हैं हे श्री बालाजी महाराज, जो आपकी शरण में रहकर हम आपके नाम का एक तनिक सा भी प्रचार करने योग्य हो गए हैं। हम आपके श्री चरणों में यही आशा करते हैं कि कभी अहंकार की बू उत्पन्न ना हो इस पूजा याचना की शक्ति पर, क्योंकि जब भगवान की शक्ति चलती है तो भगवान की परीक्षाएं भी साथ साथ चलती हैं। तो हम हर परीक्षाओं में साफ हों, इस प्रकार की मन में श्रेष्ठ भावना लेकर काम कीजिए। जगत जननी आपके ऊपर सदा आपके ऊपर कृपा रखेगी, आपके ऊपर मेहर रखेगी, आपकी सात पीढ़ियों को गोद ले लेगी।
कृपा बनाएगी।
हाँ।
वो आपने उसका नहीं बताया जो आपने पान का जो पत्ते बताए हैं, जो भोग बताया है लगाने के लिए, उसका क्या करना है?
हाँ, वो भोग जो है आपने नौ के नौ दिन लगाना है माँ को, और नौ के नौ दिन पंचमेवा का भोग इसी प्रकार से लगाना है माँ को। और जो बीज का पत्ता जो आप रखते हो, जैसे कि तीन पत्ते रखोगे, बीज का पत्ता जो है उसमें से और थोड़ा सा पंचमेवा जो भी कच्चा जो भी मान लो अग्नि में प्रज्वलित हुआ पंचमेवा आपको मिलेगा, उसको आपको ग्रहण करना है और माता रानी से प्रार्थना करनी है कि हे माँ, मेरे से सभी लोग भी कर सकते हैं, और जिसको अगर संकट की ज़्यादा तकलीफ रहती है वो भी कर सकता है।
बच जाता है। घर के सभी लोगों को ग्रहण करना है या फिर
और वैसे तो सभी करें, माँ के भोग है, क्योंकि पंचमेवा पूर्ण रूप से सारा नहीं जलेगा, कपूर की टिक्की और पतासों के साथ पंचमेवा रखना है आपने। और जब ये भोग आप स्वीकार करोगे और आप भी जगत जननी माँ भवानी अंबिके की कृपा के पात्र बन जाओगे, और आपके घर में भी वो धन, जो धन, कौन सा धन जो निराकार रूप से चलता है, जो आपके बच्चों परिवारों पे कृपा के रूप में चलता है।
माँ की कृपा हो।
तो बोलिए, बोल माँ जगत जननी माँ भवानी अंबिके मैया की, बोलिए माँ श्री बालाजी महाराज की, बालाजी सरकार की जय माता।
जय हो। जय हो।